Hello, trading tool box channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे zooming candlesticks in trading view. Trading view में कैंडलस्टिक को जूम करने के दो तरीके हैं। इस वीडियो में हम वो दो तरीके डिटेल में समझेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और intraday trading using pivot point and price action सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, हमने trading view वेबसाइट पर जीमेल अकाउंट के थ्रू लॉगिन कर लिया है और निफ्टी 50 का 15 मिनट्स का चार्ट खुला है। सबसे पहले हम देखते हैं कि कैंडलस्टिक का साइज trading view में कैसे चेंज होता है। नीचे वाला स्केल जिस पर टाइम लिखा है, इसको ड्रैग कर कर लेफ्ट की तरफ ले जाएंगे तो कैंडलस्टिक का साइज बढ़ेगा और राइट की तरफ ले जाएंगे तो कैंडलस्टिक का साइज छोटा होगा। ऐसे ही प्राइस वाले स्केल को जब ऊपर की तरफ ले जाएंगे तो कैंडलस्टिक का साइज बढ़ेगा और प्राइस वाले स्केल को नीचे की तरफ लेके जाएंगे तो कैंडलस्टिक का साइज कम होगा या फिर Zoom Out होगा। trading view हमें दो वेज देता है जूम को कंट्रोल करने के। जूम का तरीका हम trading view में चार्ट की प्रॉपर्टीज पर जाकर चेंज कर सकते हैं। तो जब हम इस चार्ट की प्रॉपर्टी वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास चार्ट की सेटिंग्स खुल के आएंगी। इसमें हम स्केल वाले ऑप्शन पे जाएंगे और स्क्रॉल नीचे करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा lock price to bar ratio. ये डिफॉल्ट सेटिंग्स में चेक बॉक्स चेक्ड आता है। इसका मतलब होता है चाहे प्राइस के स्केल से Zoom In या Zoom Out करो या फिर टाइम के स्केल से Zoom In और Zoom Out करो, कैंडलस्टिक का साइज सेम बढ़ता या घटता है। जैसे कि जब हम टाइम के स्केल को लेफ्ट की तरफ मूव कर रहे हैं तो कैंडलस्टिक का साइज बढ़ रहा है। ऐसे ही प्राइस का स्केल मूव कर रहे हैं, ये कैंडलस्टिक का size same price to bar ratio में बढ़ रहा है। तो चलिए अब दूसरा कैंडलस्टिक का साइज चेंज करने का तरीका देखते हैं। फिर से चार्ट की प्रॉपर्टीज में जाएंगे और स्केल्स को सिलेक्ट करेंगे और स्क्रॉल डाउन करके lock price to bar ratio को अनचेक कर देते हैं और ओके पे क्लिक करते हैं। अब अगर हम टाइम वाले स्केल को लेफ्ट की तरफ मूव करेंगे तो कैंडलस्टिक की विड्थ बढ़ेगी, जैसे कि उसकी हाइट पे कोई चेंज नहीं आ रहा। और जब हम प्राइस वाले स्केल को ऊपर या नीचे मूव करेंगे तो कैंडलस्टिक की हाइट चेंज होगी, उसकी विड्थ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे आप देख सकते हैं, जब हम प्राइस के स्केल को ऊपर की तरफ मूव कर रहे हैं, कैंडलस्टिक की हाइट बढ़ रही है, उसकी विड्थ पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ये दो तरीके trading view zoom in और Zoom Out को कंट्रोल करने के देता है। अगर आप trading view के बारे में और जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर how to setup trading view की एक ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है, इस वीडियो को जरूर देखें। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, SHARE करें और comment कर कर बताएं और चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें। Thank you.